हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। आज हम बना रहे हैं वेजिटेबल मटर पुलाव। आप इसमें कीमा भी ऐड कर सकते हैं। अभी हमने इसमें आलू और मटर ऐड करके बनाया है। बहुत ही टेस्टी बनते हैं फ्रेंड्स। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही जल्दी बन जाती है ये रेसिपी। आलू मटर पुलाव बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक लहसुन। अदरक लहसुन के आप पेस्ट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हमने पंद्रह कली लहसुन की ले ली है और दो इंच के अदरक का टुकड़ा और हरी मिर्ची टेस्ट के हिसाब से आप ले लीजिए। आठ दस ली हमने, तीखी है ये। और प्याज ले ली हमने दो मीडियम साइज़ के और कोतमीर पुदीना थोड़ा थोड़ा। इसकी हम पेस्ट बना लेंगे इस तरह मिक्सी के जार में। ये हमने खड़े गरम मसाले ले लिए हैं, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, ज़ीरा, शाह ज़ीरा, दालचीनी, हरी इलायची, लौंग, जावित्री और काली मिर्च। इन सबको हम गरम किए हुए ऑयल में ऐड कर देंगे। ये हमने थ्री टेबल स्पून ऑयल कुकर में गरम करके ले लिया था। इसमें हमने इसे ऐड कर दिया। अब हम इसमें बारीक कटी हुई प्याज ऐड कर देंगे। इसे भी हम गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर बारीक कटे हुए। तीन टमाटर ले लिए हमने। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक टेस्ट अकॉर्डिंग। ये हमने ग्रीन चिल्ली ऐड कर दी दो बीच में से काट के। अब ये हमने जो पेस्ट बना ली थी ग्रीन मसाला, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। इस तरह से हमने इसे छील के, धो के, काट के ले लिए हैं और ये मटर ग्रीन इसे ऐड कर देंगे हम एक कप। अब हम इसमें ऐड कर देंगे धनिया पाउडर वन टीस्पून भर के ऐड करें। ये हमने गरम मसाला पाउडर ऐड किया है आधा टीस्पून। अब ये हमने बासमती राइस ले लिए हैं। इसे हमने धोकर और 10 मिनट ही भिगो कर रखा है। अब हम इसमें इसे ऐड कर देंगे मसाले के साथ। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। ये हमने डेढ़ कप लिए थे चावल, तीन कप पानी ऐड कर दिया हमने। ऊपर से हम इसमें lemon, half lemon juice add कर देंगे। यहाँ पर हम नमक टेस्ट कर लेंगे। अब हमने यहाँ हरा धनिया और पुदीना बारीक काट कर इसमें ऐड कर दिया है। दही ऐड कर दिया हमने वन टेबल स्पून। ये ऑप्शनल है, आपके पास हो तो ऐड करें। अब हम कुकर की लिड बंद कर देंगे और तीन सीटी ले लेंगे। ये देखिए, तीन सीटी ले ली हमने। कुकर को ठंडा करके हम खोलेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे हमारा मटर पुलाव बनकर रेडी है। आप भी इसे बनाएं और इन्जॉय करें। बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही जल्दी बन जाता है। ये देखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग. खुदा हाफिज़।